हेलो बच्चों, चलिए आज हम ये ELECTRICITY LAST PART कर रहे हैं, जिसमें मैं आपको आज जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स होते हैं वो सारे कवर करा दूंगा, ठीक है। अच्छा, लास्ट क्लास में बच्चों मैंने आपको एक न्यूमेरिकल दिया था, अगर याद हो। मैंने आपसे कहा था कि भाई सिक्स ओम के थ्री रेसिस्टर हैं, R one, R two, R three. अब इन तीनों को हम कैसे अरेंज कर दें कि आंसर नाइन ओम और फोर ओम आए। ये दो आंसर मुझे भाई प्रूफ करने हैं। तो देखो बच्चों, सबसे पहले मुझे कहां तक पहुंचना है? सबसे पहले मुझे नाइन तक पहुंचना है, ठीक है। अब खुद ही सोचो, अगर मैं इन तीनों को सीरीज में लगाऊंगा तो छह प्लस छह बारह तो यही हो गया, मुझे चाहिए कितना, नौ। तो मतलब तीनों को सीरीज में नहीं लगा सकते। अच्छा, तो मैं क्या करता हूं, मैं एक काम करता हूं भाई, एक क्या है छह, मतलब अब किसी दो को मैं पैरेलल लगा देता हूं। क्यों लगा देता हूं पैरेलल? क्योंकि अगर मैं उसे पैरेलल लगाऊंगा तो उसकी वैल्यू अपने आप क्या होगी, कम। क्योंकि हमने क्या सीखा था बच्चों लास्ट क्लास में कि सीरीज ज्यादा वैल्यू देता है और पैरेलल कम वैल्यू देता है, यही चीज सीखी थी। चलो, तो जरूर जब हम इन दो को पैरेलल रखेंगे तो अपने आप ये वैल्यू क्या देंगे, कम। तो हो सकता है हम नाइन तक पहुंच जाए। तो हम क्या करते हैं, आर वन को रखते हैं सीरीज में, are to और आर थ्री को किसमें रखेंगे हम, are to और आर थ्री को हम रखेंगे भाई किसमें, पैरेलल में। तो ये आपका आर वन हो गया सिक्स ओम, या आपका are to हो गया सिक्स ओम, और ये आर थ्री हो गया सिक्स ओम। चलिए, तो पहले पैरेलल को सॉल्व करते हैं। Are to और आर थ्री को सॉल्व करोगे तो आर फोर बनेगा, एक बटा छह प्लस एक बटा छह, पता ही है एलसीएम सेम, तो ऊपर वाली value same, two by six cancel out one by three, तो वन अपॉन में आर फोर। बच्चों पलट देंगे तो आर फोर की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री ओम। मतलब इन दोनों को मिला के मैंने आर फोर बनाया, इन दोनों को मिला के मैंने क्या बनाया, आर फोर। आर फोर की वैल्यू कितनी बनी, थ्री। तो बच्चों देखो आर ई क्यू मतलब आर वन, यानी टोटल रेसिस्टेंस निकालना है, आर वन प्लस इन दोनों की वैल्यू क्या निकली, आर फोर, तो यानी कि छह प्लस तीन नाइन ओम। देखो पहली वैल्यू प्रूफ होगी कि नहीं हो गई, हो गई पहली वैल्यू प्रूफ। अब किसकी बारी है बच्चों, अब बारी है, अब बारी है फोर ओम निकालने की। अब बच्चों जब मुझे फोर ओम निकालना है तो मुझे वैल्यू और छोटी लेनी पड़ेगी। अब एक बात बताओ, खुद ही सोचो आप कि जब मैंने यहाँ पे दो को पैरेलल में लिया तो नाइन पे आया, अब मैं तीनों को पैरेलल पे ले लूंगा तो फोर थोड़ी आ जाएगा, one by six, one by six, one by six, और कम हो जाएगी वैल्यू, ठीक है। कितनी हो जाएगी, one by six, one by six, one by six, तो वो हो जाएगी कितनी, थ्री बाय सिक्स, और कट के आ जाएगा टू। तो बच्चों क्या करें, तो एक काम करते हैं, हम कुछ थोड़ा डिफरेंट कंडीशन में चलते हैं। अब तक क्या था, दो को पैरेलल लिया, एक को सीरीज में। अब हम क्या लेंगे, दो को सीरीज में लेते हैं और एक को पैरेलल में लेते हैं, देख लेना आंसर आ जाएगा। R one, R two, R three. R one क्या है? आर वन है आपका भाई छह ओम, आर टू भी क्या है छह ओम, आर थ्री भी कितना है छह ओम। तो बच्चों देखो आर वन और are to को मैंने किसमें लिया, सीरीज में। तो एक काम करो मिला दो इसको, जब इसको मिलाओगे तो नया रेसिस्टेंस क्या बनेगा, आर फोर। किसको मिलाने पे, आर वन और are to को, छह प्लस छह कितना आ गया, बारह ओम। अच्छा अब ये पूरा मिलके क्या बन चुका है, आर फोर बन चुका है। तो देखो आर फोर और आर थ्री कैसे बन चुके हैं अब, पैरेलल। आर थ्री और आर फोर कैसे बन चुके हैं, पैरेलल। तो आर ई क्यू टोटल निकालो, R four R three, R four कितना है बारह, आर थ्री कितना है छह। सॉल्व करेंगे, एलसीएम आ गया बारह, बारह से बारह कटा एक, छह से बारह कटा दो, दो एकम दो, तीन और एक, दो और एक तीन, बारह, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा twelve, one by four, one by R E Q. Low answer आ गया, पलटो फोर ओम। लो जी प्रूफ हो गया, नाइन ओम और फोर ओम। क्या कोई भी दिक्कत है किसी बच्चे को इसमें, किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं? नोट करो, फिर एक क्वेश्चन कराते हैं, ठीक है। वीडियो पॉज करो और नोट करना शुरू करो, ठीक है। फिर मैं आपको अगला क्वेश्चन कराता हूं, ठीक है जी। वीडियो पॉज कर लो। चलिए एक क्वेश्चन कराता हूं। हाँ जी एक क्वेश्चन करते हैं। वीडियो पॉज करके ना नोट करते चलना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, a hot plate of an electric oven, a hot plate of an electric oven connected to a 220 volt, connected to a 220 volt, connected to a 220 volt line has two resistance coil, has two resistance coil A and B, has two resistance coil A and B, each of 24 ohm resistance, each of 24 ohm resistance which may be used separately, which may be used separately in series or parallel, in series or parallel.
What are the currents in the three cases, what are the current in three cases, ठीक है, इन थ्री केसेस। ध्यान से सुनो बच्चों, क्वेश्चन बहुत प्यारा है, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा। आपसे कहा गया है कि बच्चों आपके पास एक गर्म प्लेट है, ठीक है, इलेक्ट्रिक ओवन में, जिसमें 220 वोल्ट की सप्लाई लाइन जा रही है, 220 वोल्ट की सप्लाई लाइन जा रही है, और आपसे कहा गया है कि जो सप्लाई लाइन जा रही है वो ए से बी की तरफ जा रही है। कहां से कहां जा रही है? ए से बी की तरफ जा रही है। अब आपसे कहा गया कि भाई दो रेसिस्टर लगे हुए हैं और दोनों के दोनों 24 ओम के हैं, 24 ओम के हैं, ठीक है। फिर आगे कहा गया कि इनको सीरीज में लगाया गया है, एक बार, एक बार पैरेलल लगाया गया है और एक बार सेपरेट यूज किया गया है। तो बताइए कि इन तीनों केस में करंट कैसा होगा, इन तीनों केस में करंट कैसा होगा। मेरे हिसाब से इससे आसान क्वेश्चन कोई है ही नहीं। हाँ जी, resistance of A and B, ठीक है, तो बच्चों ए एंड बी के लिए रेसिस्टेंस आर ए कितना है, 24 ओम, आर बी के लिए भी कितना है, 24 ओम, ठीक है। और वोल्टेज, आपको वोल्टेज कितनी दी गई है, 220 वोल्ट, यही है ना सप्लाई। चलिए नाउ अब करते हैं case number first. Case number first में बोला है if it, if it is connected, if they are, if they are connected, connected in series, connected in series. तो मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं सीरीज की बात करूं, यानी आर ए बी बन जाएगा, तो R A plus R B, यही होता है ना सीरीज। 24 प्लस 24 बराबर 48, मतलब 48 ओम आर ए बी आ गया। क्या आ गया? आर ए बी कितना आ गया? 48 ओम सीरीज में। सो, अब हमें क्या निकालना है? Using Ohm's law. Ohm's law क्यों ओम्स लॉ? क्योंकि बच्चों मेरे पास वी है, मेरे पास आर है और निकालना क्या है? आई। तो चलिए V is equal to I R, V is equal to I R, तो आई लेंगे I one, क्योंकि अभी आई टू और I three तीनों निकालेंगे। चलिए मुझे I one की वैल्यू निकालनी है, तो V R A B यहां पे मल्टीप्लाई कर रहा है, यहां पर आके क्या करेगा? डिवाइड करेगा बच्चों, ठीक है। तो I one, V की वैल्यू 220, आर की वैल्यू 48, कैंसिल आउट करेंगे 1 1 0 24, और कैंसिल आउट करेंगे 5 5 दो से करेंगे फाइव फाइव, यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व। अब अगर और डिवाइड करोगे तो ये डिवाइड करके आएगा बारह चौक अड़तालीस, यानी ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, ठीक है। और कितना बचा भाई, बच गया यहाँ पे seven zero, seven zero five ten zero, ठीक है, एट, ठीक है। तो बच्चों आपका आंसर आ गया 4.58 एम्पियर। कितना आ गया, 4.58 एम्पियर। तो ये आपको बच्चों डिवाइड करके देखना है, ठीक है। मेरे को तो ओरल आता है, लेकिन आप डिवाइड करके देखेंगे, ठीक है। चलिए ये आई I one आ गया। नाउ अब क्या करेंगे सेकंड में, if they are in, they are connected in, connected in parallel, ठीक है जी, पैरेलल में जोड़ रहे हैं, तो यानी कि मुझे अगर आर ए बी निकालना है तो वन अपॉन में लेके करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि हम फ्रैक्शन वैल्यू यूज कर रहे हैं। अच्छा, आर ए चौबीस, आर बी भी चौबीस, जब सब कुछ सेम है बच्चों तो नीचे वाली पार्टी सेम तो ऊपर वाली पार्टी भी सेम। टू अपॉन में ट्वेंटी फोर, टू ट्वेल्व, पलट दोगे आर ए बी ट्वेल्व ओम। तो बच्चों पैरेलल में क्या आंसर आया, ट्वेल्व ओम। चलिए अब क्या निकालेंगे, now using Ohm's law, Ohm's law, हाँ जी, तो V is equal to I two R A B, ठीक है, या आर ए बी का डैश कर लेना इसको, आर ए बी का डैश, ठीक है, आर ए बी का डैश कर लो, ठीक है। तो V और यहाँ पे ये मल्टीप्लाई कर रहा है तो आर ए बी का डैश आई टू, तो आई टू बराबर V है टू ट्वेंटी और ये है बारह, कैंसिल आउट करोगे दो से तो वन वन जीरो, ये सिक्स, इससे कैंसिल करोगे तो ये कितना आ जाएगा, टू से करोगे फाइव फाइव, ये आ जाएगा थ्री, डिवाइड करो आई टू की वैल्यू आ जाएगी, I two is equal to, हाँ जी, six one one zero five five three, तो कितना आ जाएगा, हाँ भाई तीन एकम तीन, ठीक है, दो उसको दिया तीन अट्ठे चौबीस और एक जीरो तीन तीन, इतने एम्पियर। तो यानी कि बच्चों पैरेलल के अंदर कितना करंट आ रहा है, 18.33 एम्पियर। कितना करंट आ रहा है, 18.33 एम्पियर। नाउ अब क्या करेंगे बच्चों, सेपरेट करना है। Now using separate, using separately, separately, ठीक है, सेपरेटली। अब अलग अलग यूज करेंगे तो V is equal to I three R A, ठीक है, क्योंकि सेपरेट यूज कर रहे हैं तो V कितना है, आर ए आई थ्री। तो बच्चों I three की वैल्यू टू ट्वेंटी और आर ए चौबीस, काटना जरा बच्चों कितना बन जाएगा, वन वन जीरो, ये आ गया बारह, फिर काटना पचपन छः, अब करो तो कितना आ जाएगा, हाँ जी कितना हो जाएगा, छः अट्ठे अड़तालीस, छः अट्ठे अड़तालीस और कितना आ गया, आ, कितना आ गया, छह अट्ठे अड़तालीस हो गया, हाँ जी, छह अट्ठे अड़तालीस, सात और जीरो, नहीं नहीं छह अट्ठे नहीं, छह निम चौवन, एक जीरो, फिर एक बारी में छह एकम छह, चार छह छह छत्तीस, तो इतने एम्पियर, 9.61 एम्पियर। अब चाहे आप इसके लिए सॉल्व करो, आप चाहे इसके लिए सॉल्व करो, आंसर, आंसर I four का भी 9.16 एम्पियर ही होगा। रीजन, क्योंकि R A is equal to R B, R A बराबर किसके है, आर बी के बराबर है। ठीक है, चलो नोट कर लो इसे बच्चों फटाफट। अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था, एक एक चीज दी गई है। अब थोड़े पैसों वाले क्वेश्चन कर लेते हैं जिसमें पैसे वैसे खर्च होते हैं, ठीक है। और बच्चों आप लोगों को मैंने कहा था you LIKE के सैंपल पेपर से क्वेश्चन करना शुरू करो और डाउट भेजो। आप लोग डाउट ही नहीं भेजते यार, प्लीज डाउट भेज दो, ठीक है, थोड़ी कृपा बनी रहेगी। ठीक है बच्चों, थोड़ी डाउट भेज दीजिए और जो भी डाउट रहे वो मुझे बताना, ठीक है। कोई भी डाउट हो बताओ मुझे, फिर देखते हैं कि क्या दिक्कत है, कैसे है। चलिए ये उतार लिया होगा आपने, एक क्वेश्चन और करते हैं। अब जैसे एक क्वेश्चन ये देखो बच्चों, ये लिखते हैं, इस क्वेश्चन को लिखिए। हाँ जी लिखो जरा। A household uses of the following electric appliances, लिखेंगे। एक काम करो, उससे पहले ये वाला क्वेश्चन लिखो, सॉरी बच्चों एक दूसरा क्वेश्चन लिखवाता हूँ पहले, फिर ये वाला करवाऊँगा। लिखो, an electric lamp is marked, an electric lamp is marked 100 watt, an electric lamp is marked 100 watt comma 220 volt comma 220 volt It is used for 5 hours daily. It is used for 5 hours daily. Calculate the resistance and energy consumed per day, and energy consumed per day. And what cost, and what cost should be paid, and what cost should be pay, uh, paid, and what cost should be paid in a month, in a month if cost of one unit is, if cost of one unit is 2.3 rupees, three, two point three rupees per unit, 2.3 rupees per unit. चलो बच्चों क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन में कह रहा है आपके पास एक इलेक्ट्रिक लैंप है, इलेक्ट्रिक लैंप है, ठीक है बच्चों, इलेक्ट्रिक लैंप है जिसकी पावर आपको दे रखी है 100 वाट, वोल्टेज आपको दे रखी है 220 वोल्ट, ठीक है, और कह रहा है एक दिन में, ठीक है, ठीक है, it use, it uses in a day, एक दिन में 5 घंटे चलता है ये, 5 आवर्स, 5 घंटे चलता है। तो बताइए कि इसकी रेसिस्टेंस कितनी है, ठीक है, और बताइए कि ये इसके क्या भाई, इसके मतलब एनर्जी कितनी है। तो चलो पहला पॉइंट, पहला पॉइंट क्या है, पहला पॉइंट है कि भाई इसकी रेसिस्टेंस कितनी है, तो निकाल लेंगे, पहले एनर्जी निकालने दो। हाँ जी, now we know that, हम जानते हैं कि, क्या जानते हैं भाई हम, P is equal to V into I होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है, ठीक है। या एक काम करो, R निकालना ना, R भी निकाल सकते हैं। कैसे? P is equal to V square upon में R, याद है ये formula, P is equal to V square upon R। R की वैल्यू निकालनी है, यहाँ मल्टी, यहाँ डिवाइड कर रहे हैं, यहाँ जाके क्या करेगा, मल्टीप्लाई। P की वैल्यू हमारे पास है, नीचे ले जाओ, V कितना है 220 का स्क्वायर और P कितना है 100, तो ये आएगा 220 इंटू 220, क्यों बच्चों, क्योंकि स्क्वायर है, अपॉन में 100, एक जीरो से एक जीरो, दूसरे जीरो से दूसरा जीरो, बाईस गुने बाईस, फोर एट फोर ओम।
बाईस गुने में बाईस क्या होता है बच्चों? फोर एट फोर ओम। ये होता है रेजिस्टेंस। बाईस का स्क्वायर याद करके रखा करो, ठीक है। तो ये आपका आर आ गया, पहला क्वेश्चन आ गया, ठीक है। पहला भाई, पहले क्वेश्चन का आंसर आ गया हमारा कितना भाई? फोर एट फोर ओम, ठीक है। अच्छा, सेकंड में क्या पूछा गया है? सेकंड में पूछा गया है एनर्जी कंज्यूम, ठीक है भाई, किलोवाट आवर में निकालो। एनर्जी निकालनी है, एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रिक लैंप। चलिए, E is equal to P into में टी होता है, ठीक है। अच्छा, पावर कितनी दी गई है? पावर दी गई है आपको हंड्रेड वाट। टाइम कितना दिया गया है? पांच घंटे, ठीक है। अब जब, अब देखो, ये है वाट, ये है आवर्स, ये है आवर्स, मल्टीप्लाई करोगे पांच सौ वाट आवर, पांच सौ वाट आवर। लेकिन मैंने अब बच्चों आपको क्या समझाया है कि इलेक्ट्रिक एनर्जी हमेशा किलोवाट आवर में निकलती है, तो वाट को किलोवाट में कैसे चेंज करते हैं याद है? एक किलोवाट आ, एक किलोवाट किसके बराबर होता है? एक हजार वाट के, मैंने बताया था ना। तो बस जब मुझे वाट को किलोवाट में चेंज करना है तो किससे डिवाइड करूंगा बच्चों? मैं मैं थाउजेंड से डिवाइड करूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे वाट को किसमें चेंज करना है? किलोवाट में। किसमें चेंज करना है? किलोवाट में। तो किससे डिवाइड करूंगा मैं? थाउजेंड से। एक जीरो से एक जीरो, दूसरे जीरो से दूसरे जीरो, लास्ट जीरो बच गया, शिफ्ट करेंगे, शिफ्ट करेंगे तो बनेगा zero point five kilowatt per hour, zero point five kilowatt per hour. ये शिफ्ट होके एनर्जी आ गई एक दिन की, energy of electric lamp in a day, in a day, एक दिन की एनर्जी इतनी है। So energy consumed by electric lamp in a month, यही बोला ना, एक महीने में। तो बच्चों एक महीने में कितने दिन होते हैं? हाँ जी, तो E is equal to zero point five into में थर्टी, तो एक मंथ में तीस गुने में ये जीरो पॉइंट फाइव, भाई जीरो पॉइंट फाइव को बच्चों मैं वन बाय टू लिख सकता हूं कि नहीं? बिल्कुल। काटेंगे फिफ्टीन, तो यानी कि कितना आ गया? फिफ्टीन किलोवाट पर आवर। तो बच्चों एक महीने में ये इलेक्ट्रिक लैंप कितनी बिजली खर्च कर देगा? फिफ्टीन किलोवाट पर आवर। अच्छा, अब आपको मैं एक बात बता दूं, वन किलोवाट आवर को ही वन यूनिट बोलते हैं। जो आप आपके घर में बिजली आती है ना, एक यूनिट, सौ यूनिट, दो सौ यूनिट, तो दो सौ यूनिट का मतलब हो गया दो किलोवाट आवर, पचास यूनिट का मतलब हो गया पचास किलोवाट आवर, ठीक है। अब इसका कॉस्ट निकालना है, cost of कॉस्ट ऑफ वन यूनिट तो कितना है? 2.3 रुपीज। लेकिन हमारे पास हमें कितना कॉस्ट निकालना है? 15 का। कॉस्ट ऑफ 15 यूनिट, तो 15 गुने में 2.3, तो 15 तिया 45 का 5 रह गया 4, 15 दूनी 30 और 4 34, तो साढ़े चौंतीस रुपए। बच्चों इतने रुपए हमें पे करने पड़ेंगे बिजली का बिल, किस चीज में भाई? इलेक्ट्रिक लैंप को एक महीने तक जलाने में। रोज कितने घंटे? रोज 5 घंटे। यूज कर लो, लिख लो, नोट करो बच्चों इसको। अच्छा क्वेश्चन है, इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, आपको यही करने हैं। अब मैं कह तो रहा हूं, आप ना इस टाइप के क्वेश्चन आपको मैंने करवा दिए, अब इस टाइप के ही क्वेश्चन आप मुझे ढूंढ ढूंढ के मुझे WHATS APP पे सेंड करो, ताकि मैं आप लोगों के डाउट ले सकूं, ठीक है। मैं खुद बोल रहा हूं सामने से बच्चों, हाथ जोड़ के विनती है आप लोगों से, डाउट भेज दो, मैं डाउट क्लियर करूंगा, ठीक है। चलो तो आज मैंने ये करा दिया, ठीक है। इसी टाइप के न्यूमेरिकल हर जगह आते हैं, आप लोग बस मुझे न्यूमेरिकल सारे के सारे सेंड करो, एटलीस्ट एनसीईआरटी के तो सेंड करो ही, ठीक है। तो सारे न्यूमेरिकल इस टाइप के करो, और जो भी डाउट रहे बच्चों डायरेक्ट मुझसे कंसल्ट करो। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, और कल आप लोगों का एक सेट पेपर आएगा, ठीक है। साइंस का भी एक सेट पेपर करवाऊंगा और मैथ का भी। तो जिन जिन बच्चों के भी ये अब क्वेश्चन रह गए हैं वो सारे सेट पेपर के थ्रू पूरे होंगे। तो तैयार हो जाइए सेट पेपर करने के लिए। नेक्स्ट यानी कि कल की क्लास में आप सभी को एक साइंस का सेट पेपर और जिनकी मैथ में है उनको मैथ का एक सेट पेपर प्रोवाइड कराया जाएगा सॉल्व करके। तो ये फटाफट नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए।